हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपकी अपने ही channel invest for wealth पे। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन से stocks पे आप ट्रेड कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। कल यहाँ पे अगर हम बात करें Banknifty की, तो आज का डे हमने पहले ही डिस्कशन किया था, यानी कि कल तो पोस्ट मार्केट वीडियो नहीं डाला था, बट हमने लाइव में डिस्कशन कर लिया था कि इतना बड़ा बजट के दिन ट्रेंडी मार्केट हुआ है, थोड़ा सा हॉल्ट ले सकता है मार्केट, थोड़ा सा रुक सकता है, बट फिर भी आज अच्छा खासा हमें प्रॉफिट बन गया है। जो भी ट्रेड हमने लिए हैं सब बिल्कुल प्रॉफिटेबल रहे थे। अगर आप लाइव में आते हो तो लाइव में आपने देखा होगा। अभी क्या सिनेरियो बन रहा है, मार्केट आज के दिन रुका हुआ है, एक डेली टाइम फ्रेम पे इनसाइड कैंडल बन गया है। आज का हाई बहुत ज़्यादा मैटर करेगा क्योंकि पिछले अगर हम पीछे आएंगे थोड़ा तो यहाँ पे भी सेम हाई से मार्केट ने रिजेक्शन लिया है। तो अगर मार्केट फ्लैट खुल रहा है या थोड़ा बहुत गैप डाउन खुल के क्रॉस कर रहा है 40,700 का लेवल में एक बाइंग साइड के लिए सिनेरियो करेंगे। अगर मार्केट फ्लैट खुल रहा है और गैप डाउन खुल रहा है, ऊपर ना जाने के बाद वो नीचे आ रहा है, तो फिर से हम वॉलेटिलिटी एक्सेप्ट करेंगे। वॉलेटिलिटी लगेगा हमें कि वॉलेटिलिटी रह सकती है मार्केट में। सेलिंग हम कब करेंगे, जब मार्केट एक रेंज में बना दे। मान लीजिए मार्केट खुला था, फ्लैट खुला या थोड़ा बहुत यहाँ पे कहीं गैप डाउन खुला, तो क्या करेगा मार्केट, ऊपर नीचे बोथ साइड वॉलेटिलिटी करेगा। अगर एक रेंज बना के शाम तक कहीं यहाँ तक, यानी कि 2 बजे तक या 1 बजे तक इस रेंज में मार्केट घूमा, फिर उसका रेंज ब्रेक डाउन करेगा तो हम एक सेलिंग लेंगे। या फिर अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुल रहा है तो 40,100 के नीचे, 100 से 40,050 के नीचे हम एक सेलिंग साइड का प्लानिंग कर सकते हैं। ये हमारा सिनेरियो रहेगा। गैप अप अगर खोल देगा तो सिर्फ और सिर्फ बाइंग का ही सिनेरियो रहेगा, क्योंकि जो शॉर्ट में बैठे होंगे वो एग्जिट होंगे, तो गैप अप होगा तभी हम बाइंग साइड के लिए ही प्लान करेंगे पुल बैक के पास। Nifty की अगर हम बात करें, Nifty ने भी एक रेंज बनाया है, ऊपर हमारे पास एक रेंज ये निकल कर आ रहा है, यहाँ पे मार्केट रुका हुआ था काफ़ी अच्छे टाइम से, तो ये हमारा रेंज है 17,670 का, इसके ऊपर निकलेगा हम एक बाइंग साइड प्लान करेंगे। सेलिंग अगर फ्लैट खुल के ब्रेक डाउन कर रहा है ये levels, तो हम एक सेलिंग साइड के लिए भी प्लानिंग कर सकते हैं। ये हमारा सिनेरियो रहेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें stocks के बारे में, तो stocks पे आ जाते हैं हम एक बार। सबसे पहला स्टॉक जो हमारे पास है वो एस बी आई एन है, नज़र रख लीजिएगा, मोमेंटम मिल सकता है। तो एस बी आई एन में रिमूव ऑल ड्राइंग करेंगे एंड बाइंग साइड के लिए अगर मिलता है हमें सिनेरियो तो अच्छा खासा बाइंग हमें मिलेगा। ये लेवल हमारे पास रहेगा। अगर ये ब्रेकआउट कर रहा है five three four, five three four का लेवल या five three five, five three five का लेवल, तो एक बाइंग साइड के लिए प्लानिंग करेंगे। बहुत अच्छा खासा हमें बाइंग देखने को मिल सकता है इसमें। इसके पीछे का लॉजिक यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि मार्केट ने क्या किया, ऊपर की तरफ गया, यहाँ पे टाइम स्पेंड किया है और रुका है, तो एक कह सकते हैं कि बाइंग आई है, रीटेस्ट किया है, रीटेस्ट करने के बाद यहाँ पर री एक्यूमुलेट करके मार्केट ब्रेकआउट कर सकता है। सेलिंग हम 524 के नीचे प्लान कर सकते हैं। एल एन टी की बात करेंगे, एल एन टी में आ जाते हैं सीधा। एल एन टी में अगर आप प्लान करना चाह रहे हो, रिमूव ऑल ड्राइंग करूँगा मैं एक बार, यहाँ पे भी बाइंग का सिनेरियो आपको मिल सकता है, बहुत सही बाइंग मिल सकती है, चाहे आज मिले चाहे दो दिन के बाद मिले। 2158 के ऊपर एक आप बाइंग के लिए प्लानिंग कीजिएगा, अच्छा खासा आपको ट्रेड मिल सकता है। नेक्स्ट हमारे पास है भारतीय एयरटेल। भारतीय एयरटेल में आ जाते हैं। भारतीय एयरटेल में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है, रुक रहा है, नीचे यहाँ पे आने के लिए ट्राई किया, लेकिन एक सिंगल कैंडल में बहुत अच्छा खासा बाइंग हमें देखने को मिल गया है। तो एक रेंज है, अगर इसके नीचे निकलता हुआ निकलेगा हमें एक दिन में दो दिन में 773 के नीचे, तो हम एक सेलिंग साइड के लिए प्लानिंग करेंगे। हमारा टारगेट जो है नीचे की तरफ का हो सकता है 765 तक का भी। एक बार दोबारा से Banknifty में आ रहा हूँ और Banknifty में एक बहुत तगड़ी चीज़ आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे अगर हम वन डे के टाइम फ्रेम में आएंगे तो वन डे के टाइम फ्रेम थोड़ा सा मैं जूम करूँगा तो मार्केट देखिए दो तीन दिनों में नीचे आया है। यहाँ पे मार्केट क्या किया, एक पुल बैक लेने के लिए प्लान किया है, दो दिन का हॉल्ट लेके मार्केट फिर से ऊपर जाके बजट के दिन से नीचे एक वॉलेटाइल कैंडल बनाया है। अभी हमारे पास क्या है, मार्केट ने एक जोन नहीं आइडेंटिफाई किया है, मार्केट एक रेंज में फंस गया है। जो रेंज बन रहा है ये ऊपर forty, forty thousand seven hundred, नीचे का रेंज बन रहा है थर्टी नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो एक रेंज में है, जब तक कहीं निकलेगा नहीं, दो दिन तीन दिन चार दिन, अगर आप चाहो तो अपनी क्वांटिटी कम कर लो या कम लॉट्स में ट्रेड करो। मार्केट को एक दिशा मिलनी चाहिए। मार्केट अभी कंफ्यूज है क्योंकि कितना बड़ा कैंडल है तो कंफ्यूजिंग मार्केट रहेगा, तो एक दिशा मिलनी चाहिए। अगर कहीं किसी तरफ भी मूव हो गया तो हम उस तरफ के लिए फिर स्लो एंड स्टडी नॉर्मल जैसे चलते थे वैसे चलने लग जाएंगे। अभी थोड़ा सा क्वांटिटी हमारा कम होना चाहिए रेगुलर डे के हिसाब से। होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.